हेलो फ्रेंड, मैं हूं निक और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में बात करेंगे वुमेन्स एशिया कप का जो सेकेंड मैच होने वाला है इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच, इसके Dream 11 टीम के बारे में। सो फ्रेंड, Dream 11 टीम देखने से पहले आइए पिच रिपोर्ट और वेदर रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, ये मैच होने वाला दाम्बुला में, और दाम्बुला का वेदर का बात किया है तो वेदर एकदम क्लियर रहेगा, बारिश का कोई चांस नहीं है। वही बात करते हैं इस पिच के बारे में। तो देखिए, दाम्बुला में अब तक टोटल छः इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैच खेले गए हैं, जिसमें से चार मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है और दो मैच बॉलिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है। यानी कि जो टीम टॉस जीतकर पहले बैटिंग करती है ज़्यादातर मैचेस वही टीम यहाँ पे विन करती है। वही बात करते हैं एवरेज स्कोर के बारे में, तो एवरेज स्कोर यहाँ पे 134 है और जिस पिच पे भी देखिए एवरेज स्कोर 140 से कम होता है उस पिच को बॉलिंग फ्रेंडली पिच बोला जाता है। सो बॉलिंग फ्रेंडली पिच है और बॉलिंग में यहाँ पे किसको ज़्यादा विकेट मिलता है, तो देखिए बॉलिंग में यहाँ पे मोस्टली स्पिन बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है फास्ट बॉलर के मुकाबले। इस पिच पर जो लास्ट मैच खेला गया था उस मैच में भी यही चीज़ देखने को मिला था। जो लास्ट मैच खेला गया था वो खेला गया था श्रीलंका वर्सेस अफगानिस्तान के बीच फरवरी दो हज़ार चौबीस में। उस मैच में टोटल ग्यारह विकेट गिरे थे, जिसमें से तीन विकेट फास्ट बॉलर को मिले थे, सात विकेट स्पिनर को मिले थे और एक रन आउट हुआ था। ये आंकड़ा देखकर भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इस पिच पे फास्ट बॉलर के मुकाबले स्पिन बॉलर को ज़्यादा विकेट मिलता है। सो देखिए, इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज का हमने Dream 11 टीम तैयार किया हुआ है। तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर के बारे में। तो विकेट कीपर में यहाँ से ऋचा घोष आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगी, बहुत अच्छे फॉर्म में हाल के दिनों में रही हैं। और अगर इनका पिछला कुछ मैचेस में फॉर्म देखा जाए तो अभी जो इन्होंने अपना लास्ट मैच खेला था साउथ अफ्रीका वुमेन के अगेंस्ट, वहाँ पे इन्होंने छियासी रनों की बहुत ही ज़बरदस्त पारी खेली थी। सो यहाँ से ऋचा घोष विकेट कीपर के रूप में मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगी, इन्हें आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। आइए अब बात करते हैं बैटिंग के बारे में। तो बैटिंग में आप पांच बल्लेबाजों को रख लीजिएगा। यहाँ से हरमनप्रीत कौर इंपॉर्टेंट रहेंगी। हाल के दिनों में हरमनप्रीत कौर बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है। अगर इनका पिछला कुछ मैचेस देखा जाए तो अभी जो इन्होंने अपना लास्ट मैच खेला तो वहाँ पे 35 रन बनाया था, उससे पहले इन्होंने 69 बनाया था, उससे पहले 42 रन बनाया था। यानी कि लगातार अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए आ रही है हरमनप्रीत कौर। नंबर चार पे बैटिंग करते हुए दिखाई दे देंगे। सो हरमनप्रीत कौर को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। इनके अलावा स्मृति मंधाना जो इंडियन टीम की तरफ से ओपनिंग करते हुए आपको दिखाई देंगी, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है। अगर इनका पिछला कुछ मैचेस देखा जाए तो अभी जो इन्होंने अपना लास्ट मैच खेला था वहाँ पे 54 बनाया था, उससे पहले वाले मैच में इन्होंने 46, उससे पहले 149, उससे पहले 90। सो बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में रही है। पिछले चार मैचेस में देखा जाए तो इन्होंने एक सेंचुरी और दो हाफ सेंचुरी और एक बार 40 प्लस स्कोर भी की हुई है। सो बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है। स्मृति मंधाना को भी आप जरूर अपने टीम में रखिएगा। इनके अलावा शेफाली वर्मा को रख लीजिए। शेफाली वर्मा भी भरोसेमंद प्लेयर है और ये भी अच्छे खासे फॉर्म में चल रही है, ओपनिंग करने के लिए आती है और इनके पास पूरा मौका रहता है बड़ी पारी खेलने का। साथ ही साथ शेफाली वर्मा बॉलिंग भी कर लेती है और विकेट भी लेती है। सो शेफाली वर्मा को भी जरूर अपनी टीम में रखिएगा। आलिया रियाज एक बहुत अच्छी ऑलराउंडर है और इनका भी हाल के दिनों में फॉर्म बहुत ही अच्छा रहा है। इन्होंने जो अभी अपना लास्ट मैच खेला था उस मैच में इन्होंने 36 रन बनाया था, उससे पहले वाले मैच में इन्होंने 21 रन बनाने के साथ साथ दो विकेट भी निकाला था। सो आलिया रियाज भी बहुत अच्छी ऑलराउंडर है, बैटिंग भी अच्छा करती है, बॉलिंग भी बहुत अच्छा करती है। सो यहाँ से आलिया रियाज को आप जरूर अपनी टीम में रखें। इनके अलावा जेमाइमा रॉड्रिक्स को रख लीजिए। जेमाइमा रॉड्रिक्स अभी हाल के दिनों में फॉर्म बहुत अच्छा आ रहा है। इन्होंने जो अभी अपना पिछला दो मैच खेला है वो दोनों ही मैच में इन्होंने हाफ सेंचुरी बनाया हुआ है। लास्ट मैच में इन्होंने 53 बनाया हुआ है, उससे पहले वाले मैच में इन्होंने 55 रन बनाया हुआ है। सो जेमाइमा रॉड्रिक्स भी बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है, इन्हें भी आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। बाकी यहाँ पे और कुछ खास प्लेयर नहीं है जिनको आपको लेना चाहिए। आइए अब बात करते हैं ऑलराउंडर के बारे में। तो ऑलराउंडर में यहाँ से आप तीन ऑलराउंडर ले लीजिएगा। दीप्ति शर्मा को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, बहुत अच्छी ऑलराउंडर है, बॉलिंग बहुत अच्छा करती है और प्लस जब जब बैटिंग का मौका मिलता है बैटिंग भी अच्छा कर लेती है। सो दीप्ति शर्मा को रख लीजिएगा। नीडा डर बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है, अभी पाकिस्तान वुमेंस टीम की कैप्टन भी बन चुकी है और एक भरोसेमंद ऑलराउंडर है। इनका हाल के दिनों में भी अभी फॉर्म बहुत अच्छा रहा है। पिछले मैच में इन्होंने एक विकेट निकाला था, उससे पहले वाले मैच में इन्होंने छब्बीस रन बनाने के साथ साथ तीन विकेट निकाला, उससे पहले वाले मैच में भी तीन विकेट, यानी कि पिछले तीन मैच में टोटल सात विकेट निकाल चुके हैं। नीरा डर बहुत अच्छे ऑलराउंडर है, इन्हें आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। इनके अलावा पूजा वस्त्राकर इंडियन टीम की एक बेस्ट फास्ट बॉलर मानी जाती है, बहुत अच्छी प्लेयर है, बॉलिंग भी कर लेती है और कभी कभार बैटिंग का मौका मिलता है तो बैटिंग भी अच्छा करती है। अभी हाल के दिनों में भी पूजा वस्त्राकर का फॉर्म बहुत अच्छा रहा है। इन्होंने जो अभी अपना लास्ट मैच खेला हुआ है उस मैच में इन्होंने चार विकेट निकाला हुआ है, वो भी साउथ अफ्रीका वुमेन के अगेंस्ट। उससे पहले इन्होंने दो विकेट निकाला था, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले एक विकेट, यानी कि पिछले चार मैच में नौ विकेट निकाल चुकी है। सो पूजा वस्त्राकर भी बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है, इन्हें भी आप जरूर अपने टीम में रखिएगा। सो ऑलराउंडर में यही तीन ऑलराउंडर को रखिए, दीप्ति शर्मा, नीडा डर और पूजा वस्त्राकर। अब बात करते हैं यहाँ से बॉलिंग के बारे में। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, यहाँ तक आपने वीडियो को देख लिया है और अभी तक यार आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से फ्रेंड हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आपका लाइक और सब्सक्राइब करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। सो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किए हैं तो। और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो जरूर कर दीजिएगा, ताकि वहाँ पर भी आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आइए अब बात कर लेते हैं यहाँ से बॉलिंग के बारे में। तो बॉलिंग में यहाँ से नसरा संधू तुरुप का इक्का आपके लिए होंगे। इनको आप देख सकते हो सिर्फ 33% लोगों ने अपनी टीम में रखा हुआ है, लेकिन अगर इस वक्त देखा जाए पाकिस्तान वुमेन्स टीम की सबसे बेस्ट बॉलर कोई है तो वो है नसरा संधू। नसरा संधू स्पिन बॉलिंग करती है और इस मैच में स्पिनर्स को हेल्प मिलने वाला है और बहुत ज़बरदस्त स्पिन बॉलिंग करती है। मुझे लग रहा है कम से कम ये 2 या 3 विकेट आराम से इस मैच में लेने वाली है। सो नसरा संधू को जरूर अपनी टीम में रखिएगा और यहाँ से राधा यादव को रख लीजिएगा, ये भी स्पिन बॉलर है और हाल के दिनों में राधा यादव का भी फॉर्म बहुत अच्छा रहा है। पिछले 3 मैच में 6 विकेट ले चुके हैं। इन्होंने जो अभी अपना लास्ट मैच खेला था साउथ अफ्रीका वुमेन के अगेंस्ट, वहाँ पे इन्होंने 3 विकेट निकाला था। बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है। सो राधा यादव को भी आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा। सो बॉलिंग में यही 2 बॉलर इंपॉर्टेंट रहेंगे, नसरा संधू और राधा यादव। आइए अब बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में। तो कैप्टन के लिए देखिए मुझे स्मृति मंधाना सबसे बेस्ट लग रही है क्योंकि बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है, हर मैच में 50 प्लस स्कोर कर रही है। पिछले कुछ मैचेस में आप इनका परफॉर्मेंस एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। इन्होंने जो अभी अपना लास्ट मैच खेला था उस मैच में इन्होंने 54 रन बनाया था, उससे पहले वाले मैच में इन्होंने 46 बनाया था, उससे पहले वाले मैच में इन्होंने 149 रन बनाया था और उससे पहले वाले मैच में इन्होंने 90 रन बनाया था। आप देख सकते हो लगातार बड़ी पारी खेलते हुए आ रही है। सो मुझे लग रहा है इस मैच में बड़ी पारी खेल सकती है क्योंकि पाकिस्तान वुमेन्स टीम में अगर 2-3 बॉलरों को छोड़ दिया जाए तो उतना कुछ खास बॉलिंग है नहीं। सो मुझे लगता है बड़ी पारी इस मैच में स्मृति मंधाना के बल्ले से हमें देखने को मिल सकता है। इसी वजह से मुझे लगता है स्मृति मंधाना कैप्टन के लिए सबसे बेस्ट चॉइस होंगी। वाइस कैप्टन नीदा डर को बना दीजिए। नीदा डर एक ऐसी ऑलराउंडर है जो बैटिंग भी बहुत अच्छा करती है और बॉलिंग तो उससे भी अच्छा करती है। सो नीदा डर वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट होंगे और कैप्टन के लिए स्मृति मंधाना। बाकी इन दोनों के अलावा अगर आप किसी और को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके लिए भी मैं आपको कुछ ऑप्शन बता देता हूँ जिनको आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हैं। जैसे आप दीप्ति शर्मा को ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छी ऑलराउंडर है, बैटिंग भी अच्छा करती है प्लस बॉलिंग तो बहुत ही अच्छा करती है और इस मैच में स्पिनर्स को हेल्प मिलने वाला है, सो अच्छा खासा विकेट निकाल सकती है। सो दीप्ति शर्मा को ट्राई कर सकते हैं। पूजा वस्त्राकर हाल के दिनों में बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है, पिछले 4 मैच में 9 विकेट निकाल चुकी है और प्लस ये बैटिंग भी अच्छा कर लेती है, सो पूजा वस्त्राकर को आप ट्राई कर सकते हैं। शेफाली वर्मा बड़ी पारी खेलने के लिए जानी जाती है, ओपनिंग करने के लिए आती है और जिस दिन टिक जाती है उस दिन बहुत रन बनाती है और प्लस बॉलिंग में विकेट भी निकालती है। सो शेफाली वर्मा को ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ से हरमनप्रीत कौर, ये भी बहुत अच्छी प्लेयर और बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में चल रही है, लगातार बड़ी पारी खेलते हुए आ रही है। सो यहाँ से हरमनप्रीत कौर को भी ट्राई कर सकते हैं। सो ये चार प्लेयर भी इस मैच में मुझे इंपॉर्टेंट लग रही है और मुझे लग रहा है ये चारों ही इस मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकती है। सो अगर आप कुछ अलग करना चाहते हैं तो इन चारों में से भी किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। बाकी मुझे जो सबसे बेस्ट लगा वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, स्मृति मंधाना और नीरा डर, ये दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मुझे सबसे बेस्ट चॉइस लग रही है और फिलहाल के लिए यही दोनों हमारी टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे और फिलहाल के लिए यही हमारी फाइनल Dream 11 टीम रहेगी। उम्मीद करता हूँ ये टीम आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक करके फॉलो जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर अभी तक आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं हुए हैं तो टेलीग्राम पे भी जरूर ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि इस वीडियो में अभी जो मैंने आपको ये Dream 11 टीम दिया हुआ है, अगर बाई चांस टॉस के बाद इस टीम में अगर मुझे कुछ भी चेंजेस करने का ज़रूरत पड़े तो मैं जो भी चेंजेस करूँगा सबसे पहले मैं आप लोग को अपने Telegram channel पर बताऊँगा। सो अगर अभी तक नहीं ज्वाइन हुए तो ज्वाइन हो जाइएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं। बाकी एक बार आपको मैं दिखा देता हूँ अपना Telegram channel ताकि आपको ज्वाइन होने में कोई प्रॉब्लम ना आए। सो ये आप देख लीजिए, यही हमारा Telegram channel है, Nik mehra prediction नाम से हमारा Telegram channel है। ध्यान से आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे चौदह हज़ार से भी ज़्यादा लोग अब तक ज्वाइन हो चुके हैं। सो यहीं पे आपको ज्वाइन होना है, बिल्कुल फ्री है ज्वाइन होना, एक रुपया भी आपका नहीं लगेगा और हर चीज़ हमारे Telegram channel पर बिल्कुल फ्री में ही मिलेगा। यहाँ पे ज्वाइन होने से देखिए आपको क्या क्या फ़ायदा हो सकता है। पहला फ़ायदा तो मैंने ऑलरेडी बता दिया कि इस वीडियो में अभी जो मैंने आपको Dream 11 टीम दिया है उसमें अगर टॉस के बाद मुझे कुछ भी चेंजेस करने का ज़रूरत पड़े तो मैं जो भी चेंजेस करूँगा सबसे पहले आपको टेलीग्राम पर ही बताऊँगा। दूसरा फ़ायदा यहाँ पर ये होगा, देखिए टॉस के बाद बहुत सारे अपडेट्स आते हैं, जैसे प्लेइंग इलेवन सब टॉस अपडेट हो गया, प्लेइंग इलेवन से रिलेटेड अपडेट हो गया, पिच रिपोर्ट हो गया, वेदर रिपोर्ट हो गया, इंजरी से रिलेटेड अपडेट हो गया, टीम न्यूज़ हो गया। मतलब टॉस के बाद जितने भी अपडेट्स आते हैं सारे अपडेट्स आपको हमारे Telegram channel पे मिल जाते हैं। साथ ही साथ जिस मैच का भी मैं वीडियो बनाता हूँ वीडियो का लिंक भी मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ही शेयर करता हूँ। इसके अलावा Dream 11 टीम भी दे देता हूँ। इसके अलावा मैच ख़त्म होने के बाद जो भी हमारी टीम की परफॉर्मेंस रहती है उसका स्क्रीनशॉट लेकर भी मैं आ, सबसे पहले अपने टेलीग्राम पे ही शेयर करता हूँ। और भी बहुत सारी चीज़ें आपको हमारे Telegram channel पे देखने को मिल जाएगा जब आप यहाँ पे ज्वाइन हो जाएंगे। सो मैं तो बोलूँगा टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन होजिए, ज्वाइन होने में फ़ायदा ही है, नुकसान बिल्कुल भी नहीं है, एक रुपया भी आपका नहीं लगेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, लिंक पे क्लिक करके आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं। अगर लिंक पे क्लिक करने के बाद भी आप नहीं ज्वाइन हो पा रहे तो कमेंट कर दीजिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई कर देंगे और आपको हेल्प करेंगे टेलीग्राम पे ज्वाइन होने में।
सो, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिला है तो अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिए, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप हो या फिर फेसबुक ग्रुप हो या फिर इंस्टाग्राम हो या फिर टेलीग्राम हो, जहाँ शेयर करना चाहें वहाँ पे आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। और आ, अपने दोस्तों को इस वीडियो के बारे में ज़रूर बताइएगा, साथ ही साथ आ, कमेंट करके भी ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। जिसका कमेंट मुझे सबसे अच्छा लगेगा उसके कमेंट को मैं लाइक भी दूंगा, हार्ट भी दूंगा, पिन भी कर दूंगा। इसके अलावा उसके कमेंट का स्क्रीनशॉट लेकर टेलीग्राम पे भी शेयर कर दूंगा। सो कमेंट आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा। और इसके अलावा अगर अभी भी इस मैच से रिलेटेड आपके माइंड में कोई भी डाउट आ रहा है, कोई भी क्वेश्चन आ रहा है, तो वो भी कमेंट कीजिए, उसका भी रिप्लाई आपको ज़रूर मिल जाएगा। सो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।